उत्तर प्रदेश में दोबारा भारतीय जनता पार्टी के चुनाव जीतने के बाद लगभग ये तय हो गया है कि योगी आदित्यनाथ एक बार फिर से दोबारा प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने वाले हैं, जिसके बाद जिला प्रशासन आवारा गौवंश को लेकर एक बार फिर से सजग हो गया है, क्योंकि विधानसभा चुनाव में आवारा गौवंश को लेकर बीजेपी को कहीं ना कहीं भारी नुकसान उठाना पड़ा है, जिसके बाद शासन स्तर से आवारा गौवंश के संरक्षण को लेकर सजगता एवं सतर्कता दिखानी शुरू कर दी है, जिसको लेकर मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अशोक कुमार गुप्ता ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि जो सड़कों पर घूम रहे हैं उन गौवंश को गौशालाओं तक पहुंचाने की बात कही गई है।
इसका इसमें हमारा ये इसमें कोई प्रावधान नहीं है कि इसमें कितना कंसंट्रेट देंगे, कितना भूसा देंगे, जो भी वो व्यवस्था कर सकते हैं। और ये एक्चुअली क्या है, अनुदान है गवर्नमेंट की तरफ से, ये पूरा पोषण की व्यवस्था गवर्नमेंट नहीं कर रही है।
हम्म,
कहा यह जाता है कि वहाँ लोकल से वो अपने सर रिसोर्सेज डेवलप करें और उसको इसके अलावा जो ज़रूरत पड़े उसे वहीं से वो मीट आउट कर लें। कई जगह हमने ये भी व्यवस्था की है कि जो आवासीय स्कूल होते हैं उनका जो वो छिलन वगैरह निकलता है वो वहाँ पहुँच जाए किसी तरीके से। कुछ जगह कुछ दाता भी ऐसे होते हैं, जैसे सैफई में एक गाँव है, वहाँ बड़ा अच्छा व्यवस्था है, वहाँ जो लोग जो है अपना जो पैस और उसका आता है दाना उसमें से कुछ हिस्सा वो वहाँ दे जाता
हम्म, जी। अब कल क्या नए निर्देश जारी किए गए हैं, किस तरह के हैं?
है। निर्देश में ये है कि उन्होंने कहा है, वही कहा है कि भाई अब चूँकि गवर्नमेंट अपनी नई आ गई है, गवर्नमेंट चूँकि सेम ही कैलिबर की है और उनकी तो प्राथमिकता पहले भी गौवंश संरक्षण था, अब भी गौवंश संरक्षण प्राथमिकता रहेगा, तो सजग हो जाएं अच्छी तरीके से, उसको व्यवस्था को देखें।
हम्म, जी।
और अन्य कोई नया आदेश इसमें ऐसा नहीं है जिसको कि इम्प्लीमेंट किया जाएगा।
नहीं तो आप जैसे बाजार में गौवंश घूम रहे हैं।
बाजार में गौवंश घूम रहे हैं उसके लिए पहले भी हमारे आदेश यहाँ से थे सी डी ओ साहब के, लेकिन चूंकि ये चुनाव का थोड़ा पीरियड चला है तो थोड़ा सा लैक लैकनिंग हो गई, थोड़ी सी व्यवस्था में लूजनेस आ गई।
हम्म
वो अब उन्होंने कहा कि इसको तत्पर करिए और जो घूमते हुए दिखाई दें उन्हें। एक दिक्कत एक और भी है, यहाँ घूमते हुए पशु वो भी दिखाई देते हैं, जैसे सवेरे किसी किसी के यहाँ बंधी हुई है अपनी गाय, उसने सवेरे तक तो दूध निकाला, उन्हें मालूम है गाय को मारेंगे नहीं, छोड़ देते हैं सवेरे, थोड़ा बहुत वो खाया दिए इधर से उधर से।
हम्म। तो फिर क्या इन पर भी कार्रवाई होगी?
इन पर क्या कार्रवाई होगी? कार्रवाई वैसे तो व्यवस्था कांजी हाउस की बनी हुई थी, वो पहले इसी व्यवस्था की यही व्यवस्था थी। कांजी हाउस की व्यवस्था का मतलब ये था कि जो शहरों में जो भी ये जनरली सिटी क्षेत्र में होते थे, शहरी क्षेत्र में, इनका उद्देश्य ये था कि जो भी पशु आवारा दिखाई दे उसको पकड़ के अंदर बंद कर दें, फिर उसका ऑनर आए वो एक पेनल्टी पे करे, उसके बाद उसे रिलीज कर दें उसके लिए, और इस हिदायत के साथ, इस चेतावनी के साथ कि भैया अब फर्दर पाया ना जाए।
हम्म। जी।
ये बीच में थोड़ी व्यवस्थाएं जो है ढीली पड़ गई हैं, इसकी वजह से ये जो है पशु ऐसे घूम रहे हैं। बाकी और अब व्यवस्था बनाई जा रही है।
अब
हम लोगों ने वैसे पिछले तीन चार एक जनवरी से लेके और हमने लगभग चार से साढ़े चार हज़ार पशुओं को संरक्षित किया है, लेकिन अब थोड़ा और करेंगे, कुछ रह गए हैं, ज़्यादा नहीं है, थोड़े ही हैं, लेकिन उन्हें कर देंगे।
हम्म। गौशालाओं में अभी भी देखा जा रहा है कि गौवंश सब बाहर है, गौशालाएं खाली पड़ी हुई हैं, कई जगहों पर ऐसी शिकायत है।
ऐसी शिकायतें मिल रही हैं, मैं भी उन्हें देख चेक आउट कर रहा हूँ। कुछ जगह ये ऐसे जनरली उस इलाके में है जहाँ बीहड़ का इलाका है, जहाँ जानवर को चरने छोड़ा जा सकता है, तो वो थोड़ा ही बहुत चारा वारा खा जाते हैं, ये व्यवस्था बनती है।
अब
प्रधानपति हैं रामचंद्र साहब,
हम्म। गौशाला कहाँ की है?
बहादुरपुर लोहिया है।
कितनी गाय हैं यहाँ पे?
एक सौ नवासी।
ये बताइए कि इनको भोजन का प्रबंध और इसका कितना पैसा आता है और किस तरह की कठिनाई है आपके सामने अभी?
तीस रुपए गाय से आता है, तीस रुपए गाय से आता है और एक सौ नवासी गाय है और <clears throat> भूसा आ रहा है साढ़े सत्रह सौ रुपया कुंटल।
तो एक गाय को लगभग कितना भोजन हो जाता होगा खाने के लिए?
ऐसी खाती है छः सात किलो आठ किलो,
आठ।
मतलब तीस रुपए पर्याप्त नहीं है इनका के लिए।
नहीं कम है।
फिर उसके साथ कैसे चला रहे हैं गौशाला?
फिर ऐसा है, मैंने कुछ प्यार लेके रख लिया था, कुछ इसमें यो ये तोड़ी उड़ी चलती है तो वो तीनों चीज़ें मिक्स करके चलता रहता है।
हम्म। तो क्या लग रहा है आपको कि कितना होना चाहिए बजट एक गाय के लिए?
कम से कम डेढ़ सौ रुपये होना चाहिए आज पर डे पर डे, तब इन गायों का भला हो सकता है।
लेकिन अभी भी हम देख रहे हैं गाय सड़क पे बहुत है, गौशाला के होने के बावजूद भी क्षेत्र में।
अब गौशाला किसान बहुत ज़्यादा ढील रहा है, उसको कहाँ सरकार ले जाए या गौशाला वाले कहाँ लेके जाए उन्हें।
हम्म।
जब किसान ज़्यादा ढील रहा है तो उसका कोई बंदोबस्त तो है नहीं। ये सरकार ने एक इसमें रूल ये भी निकाला है कि नौ सौ रुपये किसान को ही दे दिए जाए ये गाय के लिए, लेकिन फिर भी किसान नहीं ले रहा है। बहुत लोगों से मैंने निवेदन किया है, लेते नहीं है।
हम्म। लेकिन अब गाय जो है गर्मी भी आ रही है, कई जगह गाय जो है खाने को पर्याप्त नहीं है, क्योंकि अब तो सड़क पे घूम रही है, फिर यहाँ जैसे गौशाला में भी देखी जा रही है कि गाय को पूरा खाना ना मिलने की वजह से बड़ी कमज़ोर हो जाती है फिर वो।
नहीं, ऐसा है, उससे कमजोर नहीं है, चारा तो पूरा है, ये दरिया के लिए व्यवस्था नहीं है।
हाँ। हाँ फिर।
तो कम दाना जैसे मिलना चाहिए एक किलो और सौ ग्राम मिल रहा है या डेढ़ सौ ग्राम मिल रहा है, उससे क्या हो सकता है।
हम्म।